अलो गोस्तों मैं हूँ डॉक्टर आपी और आज में बताऊंगी कि आफिल से क्या असर होता है जी हाँ आफिल आपके पीरियोड को क्या रोप देती है क्या आफिल खानी से आपको कभी भी पीरियोड नहीं आएंगे क्या मासिक ठक्र आपका थंचा आएगा महिलाओं में इसी बहुत सारी कंफ्यूजन्स होती है आफिल देने के बाद आफिल्स क्या है? चलिए सबसे पहले जानते हैं आफिल्स आफिल्स मार्केट में अबल-बल एक गर्भ निरोधर कोली है अंचाहिक गर्भ अंचाहिक गर्भ को रोपनी के लिए ये कोलिया महिलाओं द्वारा ले जाती है डॉक्टर इसे अपनी कंसर्ट के ठ्रू ही देते है गर्भ निरोधर कोली वैसे मार्केट में बहुत सारी है लेकिन आफिल्स मोस्ट कॉमनली यूज होती है सबसे जादा इसी के इस्किमाल होता है और इसे पेर विश्वास भी काफी अच्छा है चले जानते हैं कि क्या आइपिल्स लेने से आपके मासिक धर्म यानि पीरियोड में कोई गर्वड़ी होती है क्या उसमें कोई प्राप्लम होगी क्या पीरियोड कभी नहीं आएगा तो इसका जवाब में ऐसा बिल्कुल नहीं है आइपिल का काम बस इतना है कि प्रोजिस्ट्रिल होगी को बढ़ाना और इसका अगरें सिंपल एंग्विज में मैं आपको बताओं कि आइपिल लेने से ऐसा कोई भी कत्रा नहीं है आइपिल आपकी ओबलेशन पीरियोड को रोपता है यानि कि जिस समय बच्चा थैवी की संभावना वोपर जादा रहती है उस चीज को ये कम करता है ये गर्भ के सामने एक मोटी सी छिल्ली बनाता है जिसके थ्रो सुक्रानों जो है यानि स्पर्म भी ये है वो जो है गर्भाशत तक जवडी नहीं पहुँच पाता जिसके वज़े से ही आपका पीरियड यानि कि आपकी ओबलेशन की पीरियड के समय बच्चा जो है नहीं ठायता इस गोले को लेने का समय क्या है इस गोले का जब ही आप इंटिमेट होती है जब ही आप सारे इस संबद मनाती है उसके बर्तर दंटों के अंदर ये गोली देने चाहिए आप इस वीडियो में मैं बताऊंगी कि इस तरह से आप पूख गब और कैसी लेनी है ये गोली लेकिन ये गोली बिल्कोल भी आपके पीरियड पे कोई बुरा प्रभाव नहीं डालेगी और जी हाँ आपकी लेने के बाद जैसे आपका मासिक चक्र यानि पीरियड जैसे आ बाल, thank you